हलो फ्रेंड्स, वेलकम तू अवर यूट्यूब चैनल, आज हम बात करने जा रहे हैं साइन्स के इंपोर्टेंट टॉपिक, विटामिन्स के बारे में, बजपन से आपने कई बार विटामिन्स पढ़ा होगा, कई एक्जाम्स में विटामिन्स के रिलेटेड कोश्चन भी आ कामिसा डाउट रहा है, मैंने यूट्यूब पे भी काफी वीडियो देखे हैं, विटामिन्स के इतनी लंबी क्लास करते हैं, जिसमें विटामिन्स के यूजेज, नाम और सब को एक खटा बता देते हैं, जिससे जो विटामिन्स के बारे में एक्ट्वल जानकारी हैं हमें नहीं मिल पाती है को यह को पुरड़ीन के लिहाज से इंप्पॉर्टेंट और दीपॉर्टेमत हुँ है क्या विटामिन्स हैं गया हमारी बॉड़ी में इसकी जरूले और क्यूं इतने इंपॉर्टेंट हैं जो बार-बार हमें जब हमें कोई बीमारी होती है तो किसी विटामिन्स का नाम लेना पड़ता है कि इस विटामिन्स की डिफिसेंसी से ये डिसीज हुई है तो आज हम उसी को कवर करने के लिए विटामिन्स का चेप्टर का एक वीडियो बना रहे हैं मैं इस टॉपिक को दो पार्ट में डिवाइट करूँगा जिसमें सबसे पहले मैं विटामिन्स के बारे में बताऊँगा कि आखिर विटामिन्स है क्या इसकी जरुवत क्यों पड़ी और आखिर ये है कितने टाइप के आप्टर डेट इसके बाद अगले वीडियो में जो टाइप्स होते हैं नाम होते हैं इस सब को मैं discuss करूंगा, तो let's further do, हम चलते हैं अपने topic की ओर, vitamins, तो vitamins नाम तो हमने कई बार सूना है, लेकिन आखिर vitamins होता क्या है, इस पर चलते हैं, vitamins में Vita जो है, वो Life होता है, यानि जीवन, और Amine का मतलब होता है, essential, यानि जीवन में आवशक, essential आवशक, क्या जीवन में आवशक तो जीवन में जो आवशक पदार्त हैं उनको vitamins कहा जाता है, अब ये एक organic elements होते हैं, organic and organic क्या होता है मैं आपको बाद में बता हूँगा, तो vitamins एक ऐसे और निक elements हैं, जो जीवन के लिए बहुत आवशक हैं, आगे देखते हैं, 1882 में लेलिन ने इसको discover किया, लेलिन ने क्या देखा, कि जो हम भोजन लेते हैं, उसमें आवशक पदार्तों में कुछ अन्य तक्तू के भी आवशकता होती है, वो vitamins होते हैं, जिनकी शुच मातर की जरुवत हमें जीवन के लिए आवशक होती है, देखिए, बारबाद जीवन के लिए आवशक आ रहा है, मतलब vitamins का मतलब भी वही है, 1912 में Hopkins और Funk ने vitamins थोरी दी, vitamins theory में उन्होंने क्या देखा, vitamins theory में उन्होंने देखा, कि जैसे किसी को भी कोई disease होती है, कोई रोग होता है, तो उसके पीछे एक special vitamin, vicious vitamin causes होता है, मतलब किसी भी बीमारी के लिए कोई ना कोई vitamins जिम्मेदार होता है, अब वो कैसे होता है, मैं आगे सब बताऊंगा उसके बारे में, थोड़ा आगे चलते हैं, vitamins, term use, जो आप बच्मन से सुनते जा रहे हैं, कि vitamin का term funk ने यूज किया, तो vitamin का term funk ने यूज किया है, और 1912 में ही जब इनने vitamins थोरी दी थी, तब उनने term भी यूज किया था, vitamins, अब vitamins, जरूरत क्यों है, हमारे शरी में vitamins की, इसको बता दें, body में metabolic activities होती है, उपाप चाहिए क्रियाए होती है, क्या होती है, मैं आगे चलके आपको बताऊंगा, उसके लिए, उसके लिए, उसके लिए, यह, बिटामिन्स, उसके लिए कार्व करता है, vitamins, जरूराली, दो पार्ट में device होते हैं, एक, जल में घुलंशील, water soluble, एक वसा में घुलंशील, fat soluble, क्या है यह जल में घुलंशील, जल में घुलंशील, वो vitamin, जो body में, एक निश्चित मातरा में, एब्सॉर्ब कर लिए जाते हैं और जो उनसे ज्यादा मात्रा होती है वो जैसे इंटेक अपन करते हैं ज्यादा विटामिन का तो बाथ रूम की मतलब जो यूरेन है उससे पास आउठ हो जाता है जितनी ज़रुवत मात्रा होती है उतनी ही बॉडी में रहती है लेकि वसा मे जो गुलंशीन विटामिन है उनकी थोरी कहानी अलग है उनकी कहानी क्या अलग है कि ये बॉडी में बहुत समय तक कुछ दिनों तक कुछ महीनों तक स्टोर रहती है इसलिए आप ध्यान दीजिएगा जो वाटर सॉलूबल विटामिन है और जो बाहर निकल जाते हैं उनको लेने की जरूए होती है यह बाइमही नहीं लेना परता है इनको जरूवत के समय पर ले सकते हैं तो वस रोच्वल विटामिन कौन से है विटामिन कि विटामिन की लिश्ट बहुत बड़ी है कितने भाव बितामिन बीडियों से लेकर भटामिन बूर्ट के बारे में बताऊ को इसे तो आप इसकानाम से आपको मालूम है किसक्स में यह पायजाते हैं तब तक के लिए अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो सो प्लीज इसको लाइक कीजिएगा इसको शेर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आने वाले जो वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन आप पहुंच सके तब तक लिए जाएं